नमस्कार दोस्तों, राजस्व अनुभागों के अंतर्गत मैंने आपको तीन अनुभाग बता चुका हूँ। इसमें पहला था हमारा रेवेन्यू काउंसिल, राजस्व परिषद का विभाग। उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया चकबंदी का विभाग, और उसके बाद मैंने आपको बताया rajya_aapda_prabandhan_vibhag के बारे में मैंने आपको जानकारी दी। तीन विभागों को कंप्लीट करने के बाद हम जा रहे हैं चौथे विभाग की ओर, जिसका नाम है जिला_गजिडियर्स_विभाग। देखिए, जिला_गजिडियर्स_विभाग को हम विस्तार से समझेंगे कि ये विभाग क्या है। गजिडियर्स का मतलब सबसे पहले समझिए, गजिडियर्स का अर्थ क्या होता है। तो गजिडियर्स का अर्थ होता है भौगोलिक सूचकांक, यानी कि ज्योग्राफिकल इंडेक्स। तो भारत का भौगोलिक सूचकांक या कह सकते हैं भारत का गजिडियर्स क्या है। तो भारत का अगर आप गजिडियर्स देखेंगे तो उसके अंदर क्या क्या रहेगा, उस गजिडियर्स में क्या लिखा रहेगा, उसमें भारत का लैटिट्यूड, अक्षांश, भारत का लॉन्गिट्यूड, भारत का एरिया, भारत का north south east west point क्या क्या है, भारत का नॉर्थ से लेकर साउथ पॉइंट जो भारत का उसका जो डिस्टेंस है, दूरी, वो कितना है, ईस्ट, ईस्ट से वेस्ट तक की दूरी भारत में कितनी है, भारत का कौन सा स्टेट बॉर्डर दूसरे देशों के बॉर्डर से शेयर करता है, कौन से स्टेट का बॉर्डर किस स्टेट से शेयर करता है, कुल स्टेट क्या है, सारे लैंड के लैंड बाउंड्रीज़ कितने हैं, वाटर बाउंड्रीज़ कितने हैं, इन सब प्रकार के जो सूचनाएँ होती हैं वो भारत के गजिडियर्स में आपको प्राप्त होंगी। तो गजिडियर्स का अर्थ मेरे ख्याल से अब आप समझ चुके होंगे कि गजिडियर्स का अर्थ क्या होता है। इसी प्रकार से ज़िले के गजिडियर्स होते हैं। तो ज़िले के गजिडियर्स में क्या होता है, तो ज़िले का गजिडियर्स का अर्थ हो गया ज़िले का संपूर्ण सूचना स्रोत, यानी कि एक ज़िले के बारे में सारी जानकारी आपको जिला गजिडियर्स में मिल जाएगी। जैसे कि अगर कोई जिला अधिकारी यानी कोई डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट किसी ज़िले को संभालने के लिए पहला कदम उठाता है, पहली बार नियुक्त होता है, तो वो जिला का गजिडियर्स अपने पास मंगवा के सारे ज़िले के बारे में जानकारी ले सकता है। तो उस जिला के गजिडियर्स में क्या-क्या जानकारी होंगी इसे हम लोग अब हम लोग समझेंगे। देखिए कि उस जिला के गजिडियर्स में सबसे पहले उस ज़िले की पूरी धार्मिक संरचना किस प्रकार से है वो उसमें उसके अंदर उसमें लिखी रहेंगी। तो धार्मिक संरचना के बाद उसमें भौगोलिक संरचना लिखी रहेंगी, उसमें उस ज़िले की सामाजिक संरचना लिखी रहेगी, उस ज़िले की आर्थिक संरचना लिखी रहेगी, उस ज़िले की सांस्कृतिक संरचना के साथ साथ राजनीतिक संरचना भी उसके अंतर्गत लिखी रहेंगी और अंत में उसमें प्रशासनिक संरचना भी लिखी रहेंगी। तो ये जितने भी चीज़ें हैं, जितने भी संरचनाएं हैं, इनकी जानकारी हमें जिला के गजिडियर्स में मिल जाती है। तो अगर आपके पास इन सब चीज़ों की जानकारी रहेगी तो आप जिले का अच्छी प्रकार से चला सकते हो।
ये तो हो गया हमारा जिला का गजिडियर्स। अब इसमें ऐतिहासिक पृष्ठभूमि इस गजिडियर्स की, जिला गजिडियर्स विभाग की क्या है, इसे हम समझते हैं। तो सबसे पहला गजिडियर्स जो था वो तैयार किया गया था 1815 में वाटर है वॉल्टर हैमिल्टन के द्वारा तैयार किया गया था पहला गजिडियर्स। इसका नाम था वॉल्टर हैमिल्टन, जो कि 1815 में तैयार किया गया था। उसके बाद सबसे पहला गजिडियर्स का जो नाम इन्होंने रखा था, इसका नाम रखा था ईस्ट इंडिया गजिडियर्स। वॉल्टर हैमिल्टन ने इसका नाम रखा था ईस्ट इंडिया गजिडियर्स। फिर प्रथम वास्तविक प्रयास कब किया गया, तो 1872 में विलियम हंटर के द्वारा किया गया, लॉर्ड मायो के कार्यकाल में यह कार्य किया गया। और इसमें पहला एडिशन इन्होंने बनाया जिसका नाम रखा इंपीरियल गजिडियर्स ऑफ इंडिया। इस गजिडियर्स का नाम रखा इंपीरियल गजिडियर्स ऑफ इंडिया। ये पहला एडिशन कराया गया जो कि वास्तव में गजिडियर्स के नाम पे हमें पता चलता है। ये 1881 में तैयार किया गया था। इसके अंदर का 9 वॉल्यूम थे और अठारह सौ बहत्तर में इसकी शुरुआत हुई थी और 1881 में तैयार किया गया था। लगभग 9 सालों का वक्त इसके अंतर्गत लगा था। इसके बाद ये तो पहला एडिशन आया था जिसका नाम था इंपीरियल गजिडियर्स ऑफ इंडिया। इसी का दूसरा एडिशन हमारा 1885 से 87 के दौरान आया था, जिसमें टोटल 14 वॉल्यूम थे। तो पहले वाले में 9 वॉल्यूम थे, दूसरे वाले में 14 थे। और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग जो गजिडियर्स का जन्मदाता जो है वो हम लोग मानते हैं कि वो कौन है, तो उनका नाम है विलियम हंटर, जो कि प्रथम वास्तविक प्रयास इन्होंने ही किया था। तो ये थी जिला गजिडियर्स विभाग की वास्तविक पृष्ठभूमि क्या रही थी, इसके बारे में हमने इस वीडियो में समझा। अब बढ़ते हैं हम डायरेक्ट क्वेश्चन जहाँ से आता है, यूपी के जिला गजिडियर्स विभाग से हमारा डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। तो यूपी के जिला गजिडियर्स विभाग की जो स्थापना थी वो उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। इसी एग्ज़ाम के रूप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ साथ ये भी पढ़ लें कि इसमें संपूर्ण सूचना स्रोत, इसमें चौवन जिले के गजिडियर्स तैयार किए गए। गजिडियर्स का मतलब संपूर्ण सूचना स्रोत। इसमें चौवन जिले, यूपी के चौवन जिले के गजिडियर्स तैयार किए गए। इसमें टोटल आठ वॉल्यूम थे। उसके बाद 1880-81 में संपूर्ण गजिडियर्स योजना को केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को सौंप दिया था। संपूर्ण गजिडियर्स योजना जो थी उसे केंद्र सरकार पहले संचालित करती थी, लेकिन 1980-81 में से राज्य सरकार को सौंप दिया गया। 1980-81 में ही प्रत्येक जिला का गजिडियर्स अब से हिंदी में तैयार होने लगा और मेरठ, गाजियाबाद, ललितपुर, कानपुर देहात और फिरोजाबाद ये ऐसे पाँच ज़िले थे जिनके गजिडियर्स हिंदी में निकल चुके थे और बाकी ज़िलों के गजिडियर्स हिंदी में निकलना अभी बाकी थे। जो पीएम साहब होते हैं, जब नए नए जो आते हैं, डीएम साहब जो होते हैं, हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो साहब होते हैं, जब वो नए नए आते हैं तो ज़िला का गजिडियर्स मंगवा के सारी जानकारी उस ज़िले के बारे में एकत्रित करके अपना कार्य उसी प्रकार से शुरू करते हैं। और यूपी में पूरे पचहत्तर ज़िले के गजिडियर्स हिंदी में बनेंगे, ये आश्वासन दे दिया गया था, लेकिन अभी तक ये कार्य अभी तक संपूर्ण तरीके से पूर्ण नहीं हो पाया है, अभी भी इस पे काम चल रहा है। तो ये था हमारा जिला गजिडियर्स विभाग के बारे में जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा।
अगली वीडियो में हम समझेंगे कुछ और टॉपिक्स की ओर बढ़ेंगे। धीरे धीरे हमारा सिलेबस कंप्लीट कंप्लीशन के तौर पे और बढ़ रहा है। तो ठीक है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल को। धन्यवाद।